भवन में रामगढ़ कांग्रेस के जिला अध्यक्ष मुन्ना पासवान की अगुवाई में कई नेता धरने पर बैठ गए हैं। ये सभी लोग चिरूडीह कांड की जांच की मांग कर रहे हैं। जिला अध्यक्ष ने इस मामले में विधायक को फंसाने का आरोप लगाया है और कहा है कि इस मामले में एक एक करके कांग्रेस के नेताओं को फंसाया जा रहा है।
हमारे पिछले दस पंद्रह साल से हमारे साजिश के तहत में जोगिंदर साहू जी को फंसाया गया, पूर्व में सजा सुनाया गया। हेमंत सरकार के रहते हुए हम लोग साठगांठ में रहने के बाद भी इस साजिश के तहत कांग्रेसी पर सजा सुनाया जा रहा है। आप देख लीजिए, कल बंधु तिर्की को कर दिया गया, परसों आपका ममता देवी को किया गया। इसलिए हम लोग मांग करते हैं कांग्रेसी नेताओं से, हम लोग धरना पर इसलिए बैठे हैं कि पहला तो सरकार में गठबंधन में न रहें और हम लोग का फिर से ही जांच हो, जिस पर केस हुआ है फिर से जांच हो और उसके बाद हम लोग को जो गलत ढंग से जो फंसाया गया उसको बचाने का काम करें। इसलिए हम लोग धरना में आए हैं।
कुल हम लोग परिवार में ही धरना देने आए हैं। माननीय न्यायालय का जो फैसला आया है उस पर हम लोग को किसी प्रकार का कोई टीका टिप्पणी नहीं है, लेकिन हम लोग अपना वेदना जो है पूरे बड़कागांव विधानसभा का भी बात नहीं रह गया, पूरे jharkhand की बात रह गई है। हम लोग अपना आला कमान यहाँ पर है, उनके पास अपने दुख और दर्द को बयां करने के लिए आए हैं और हम लोग का ये डिमांड करने आए हैं कि इस मामले की सीटिंग अध्यक्ष जज के ये में जांच हो।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।